हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव टेस्टबुक सुपरकोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं जीके और जीएस जो आपके एग्जाम में पूछी गई है आज एसएससी एमटीएस में। तो जिसका बेसब्री से इंतजार था दोस्तों, वो घड़ी आ चुकी है कि भाई एसएससी में आखिर किस टाइप के क्वेश्चन आज पूछे गए हैं, तो वो सारा कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो एक बार फटाफट से दोस्तों अपने सभी मित्रों को शेयर कर दीजिए, जिससे वो लोग जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग दोस्तों इस सेशन को बिना समय को व्यर्थ करते हुए। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो हम लोग वो क्वेश्चंस करेंगे जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं और जो क्वेश्चन एग्जाम में आए थे, दोनों हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ, और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए दोस्तों यहाँ पे पूछा गया the first battle of, just a minute, the first battle of Panipat पूछा गया है। तो फटाफट से बताइए पानीपत का युद्ध जो है बिटवीन किसके किसके बीच में हुआ था? पानीपत की पहली लड़ाई जो है वो किसके किसके बीच हुई थी? बाबर, इब्राहिम लोधी, महाराणा प्रताप, बाबर, अकबर हेमू और शेरशाह सूरी और अकबर। जल्दी से बताएंगे। ये क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं और कौन से क्वेश्चन आएंगे, मतलब आज यहाँ पे आए हुए हैं, वो दोनों डिस्कस करने वाले हैं। तो ये क्वेश्चन आ सकता है ऐसा टाइप का। तो यहाँ पे बता रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर वन, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 1526 में ये लड़ाई हुई थी, याद रखिएगा 1526 में। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाएगा कि बाबर और दोस्तों सॉरी अकबर और हेमू में सेकंड सेकंड जो है दोस्तों पानीपत युद्ध लड़ाई हुई थी, सेकंड पानीपत का युद्ध, ठीक है, वो कब हुआ था? 1556 में, 1556 में हुआ था। और शेरशाह, अगर हम बात करते हैं शेरशाह सूरी और अकबर के बीच में कोई लड़ाई हुई? नहीं हुई। ठीक है, अब दोस्तों एक युद्ध हुई थी, तीसरा पानीपत का युद्ध। तीसरा पानीपत का युद्ध ये कब हुआ था? 1761 में हुआ था। किसके किसके बीच में हुआ था? तो ये भी याद रखिएगा, अफगान और मराठों के बीच में हुआ था। किसके? अफगान और मराठों के बीच में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अफगान और मराठों के बीच में ये हुआ था। तो ये तीन युद्ध हुए थे। अब एग्जाम में दोस्तों जो आपका आपके मैं अगर मैं बात करता हूं जो आ, सवाल आया था हिस्ट्री से, तो ये आया था। ठीक है, यहां पे मैं लिख रहा हूं एसएससी एमटीएस, ठीक है, 2 मई शिफ्ट वन, ठीक है, शिफ्ट वन। यहां पे जो पेपर में क्वेश्चन आया था हिस्ट्री का, वो कौन सा आया था कि कांग्रेस का पहला जो सेशन है, कांग्रेस का पहला सेशन जो है वो कहां पर हुआ था, फर्स्ट सेशन, ये आज आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो आपको इसका सिंपल सा आंसर करना था बॉम्बे। कहां पर हुआ था? बॉम्बे में हुआ था। ठीक है, एक एक चीज समझते हुए चलेगा, ये क्वेश्चन आ सकता है, ये क्वेश्चन आया था, कहां पे हुआ था? बॉम्बे में हुआ था। कांग्रेस सेशन का गठन जो है 1885 में हुआ था, और पहला सेशन मतलब जब गठित हुआ था तभी पहला सेशन हुआ था। ठीक है, किसने गठित किया था? ए ओ हुमे ने फाउंड किया था। किसने फाउंड किया था? ए ओ हुमे ने फाउंड किया था। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी। ये दोस्तों इतिहास का क्वेश्चन है, आया था आपके एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। ठीक है, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहाँ पे the 1982 Asian Games were hosted by dash. 1982 के जो है एशियाई खेलों की मेजबानी डैश द्वारा की गई थी। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन ये आज आपके शिफ्ट वन में पूछा गया है, ठीक है। उन्नीस सौ बयासी के एशियाई खेलों की मेजबानी डैश द्वारा की गई थी, India, South Korea, Saudi Arabia या पाकिस्तान, किसके द्वारा की गई थी? इंडिया। इंडिया बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया, भारत के द्वारा की गई थी। आपको याद होगा दोस्तों एशिया जो कप है ये सबसे पहली बार जब इसकी शुरुआत हुई थी, कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में समय हुई थी क्या, जो कि दोस्तों दिल्ली इंडिया में शुरू हुई थी। कहाँ पे? दिल्ली इंडिया में हुई थी पहली, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें भारत में दो बार हुआ है, एक तो उन्नीस सौ इक्यावन में दिल्ली में हुई थी और उन्नीस सौ बयासी में। अब दोस्तों वहां पे अगर हम कई लोग कह रहे थे दोस्तों कंट्री नहीं दिया था, वहां पे आप लोगों को स्टेट या यूनियन टेरिटरी, तो वहां पे I guess Delhi option में था तो दिल्ली को टिक लगा देना था। उन्नीस सौ बयासी में दिल्ली में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन फटाफट से जल्दी जल्दी से क्या करेंगे, शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलिए अच्छा दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम भी पूछ सकता है, ठीक है। कॉमनवेल्थ गेम क्योंकि 2022 में हुए थे नवंबर के समय में, तो जरूर इसको याद रखिएगा दोस्तों। कॉमनवेल्थ गेम जो है दोस्तों ये कहां पर हुआ था? बर्मिंघम में हुआ था। कहां पे? बर्मिंघम में हुआ था, याद रखेंगे, ठीक है। इसका मैस्कट क्या था? पैरी द बुल. मैस्कट मतलब शुभांकर, पैरी द बुल जो था इसका मैस्कट था, ये याद रखिएगा। इसके अलावा जो है दोस्तों पहली रैंक किसकी थी? ऑस्ट्रेलिया की थी। किसकी थी? ऑस्ट्रेलिया की थी। भारत की रैंक कौन सी थी? चौथी रैंक थी। भारत ने कितने मेडल जीते थे? 61 मेडल जीते थे, जिसमें गोल्ड कितने जीते थे? 22 जीते थे। सिल्वर कितने जीते थे? 16 जीते थे। और ब्रॉन्ज जो है दोस्तों 23 मेडल जीते थे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन दोस्तों याद रखिएगा उन्नीस सौ बयासी एशियन गेम पूछा गया था आपसे, तो स्पोर्ट्स के क्वेश्चन आपके आएंगे, ठीक है। अगला question, what is the human body temperature in degree Celsius? ये क्वेश्चन आपके शिफ्ट वन का है। लीजिए बताइए कि दोस्तों मानव शरीर का जो तापमान होता है वो कितना होता है? मनुष्य के शरीर का तापमान डिग्री सेल्सियस में कितना होता है? 17 डिग्री, 27 डिग्री, 37 डिग्री और 47 डिग्री, कितना होता है? तो सैंतीस सैंतीस जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? 37 डिग्री। अगर यही फ़ारेनहाइट में पूछ लेता, अगर आपसे फ़ारेनहाइट में पूछ लेता तो फ़ारेनहाइट में आपका आंसर क्या हो जाता? 98.2 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाता। ये भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन आपसे डिग्री सेल्सियस में पूछा था तो 37 डिग्री करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल, how many total biosphere reserve are there in India? Bharat में कुल कितने जैव मंडल हैं ये आपसे पूछा गया है। 10, 12, 18, 25। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम का है, फटाफट से बताइए कितने हैं। तो यहां पे अभी तक नहीं आया है, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे कितने हैं दोस्तों बायोस्फीयर रिजर्व भारत में। जी हाँ, जितने लोग 18 18 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? 18 करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा? 18 इज द करेक्ट आंसर.
ठीक है। अच्छा, अगर ये सबसे पहले पूछ लिया जाए कि बायोस्फीयर रिजर्व पहला कौन बना था, तो पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो है उसको बनाया, किसको बनाया गया था? नीलगिरी को। किसको बनाया गया था? नीलगिरी। और नीलगिरी कहां पर आपको ये मिलेगा? जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये तमिलनाडु में आपको देखने को मिलेगा। ये पहला बायोस्फीयर रिजर्व था, ठीक है। आखिरी लास्ट बायोस्फीयर रिजर्व किसको बनाया गया था? तो याद रखिएगा पन्ना को बनाया गया था। अब पन्ना कहां पर है? तो पन्ना आपको मध्य प्रदेश में मिलेगा, ठीक है। टोटल कितने बायोस्फीयर रिजर्व है? अठारह है, ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि रामसर साइट भारत में कितनी है, जल्दी से बता दीजिए दोस्तों रामसर साइट कितनी है भारत में, ये भी तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्या वो अभी 2023 में अगर हम बात करें टोटल कितनी हो चुकी है, 75 हो चुकी है क्या? जल्दी से यस और नो, अगर यस है तो आगे बढ़ते हैं, नो है तो आप बताइए। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है यूनेस्को कितनी है दोस्तों भारत में प्रेजेंट में, तो याद रखिएगा ये 40 है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपसे बायोस्फीयर रिजर्व पूछा गया है, कल हो सकता है आप लोगों से ये भी पूछा जाए, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, यहाँ पे पूछा गया who is the current chief minister of Andhra Pradesh. ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया लेकिन पूछा जा सकता है, ठीक है। आंध्र प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पवन कल्याण, लोकेश नायडू, एन चंद्रबाबू नायडू या वाई एस जगन मोहन रेड्डी। जो मैं कह रहा हूं नहीं आया था तो दोस्तों ये क्वेश्चन आए नहीं थे, आ सकते हैं, जो आए थे मैं आपको बताते जा रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पे जगन मोहन रेड्डी जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। एक चीज याद रखिएगा, कई लोग बोल रहे थे कि आंध्र प्रदेश की कैपिटल है, ये पूछी गई थी, लेकिन वो भी नहीं आया था, ठीक है। कैपिटल लेकिन याद रखिए विशाखापट्टनम है, चेंज हो चुकी है, ठीक है, विशाखापट्टनम। हालांकि ये भी नहीं आया लेकिन बोल रहे थे बहुत से लोग, ठीक है। और उसके अलावा अगर पूछा जाएगा तो राज्यपाल आपसे पूछ लिया जाएगा, राज्यपाल कौन है? एस अब्दुल नाजीर, ठीक है। ये अपन ने दोस्तों कवर किया हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक क्वेश्चन आप लोगों से ये पूछा गया था कि बताइए, यहां पे डांस पूछा गया था, डांस, ठीक है, डांस नोट डाउन करिएगा दोस्तों, ये शिफ्ट वन का मैं आपको बता रहा हूं। दो डांस पूछे गए थे, कितने डांस पूछे गए? दो नृत्य पूछे गए, ठीक है। तो दो नृत्य कौन कौन से पूछे गए थे? एक नृत्य पूछा गया था कि गैर डांस जो है, कौन सा गैर डांस, ये कौन सी ड्राइव, दोस्तों आपको पता है गैर डांस जो है ये राजस्थान में परफॉर्म किया जाता है। कहां पे? राजस्थान में। जैसे कि दोस्तों आप देखोगे चकरी, घूमर, कालबेलिया, गैर, कठपुतली, ये सारे के सारे कहाँ के हैं? राजस्थान के हैं। लेकिन आपसे ये नहीं पूछा गया था, आपसे ये पूछा गया कौन सी ट्राइब परफॉर्म करती है, तो भील ट्राइब। कौन सी? भील ट्राइब। दोस्तों लास्ट टाइम एग्जाम में पूछा गया था घूमर कौन सी ट्राइब करती है, तो भी भील था। अभी दोस्तों ये पूछा गया गैर डांस, तो ये भी भील। दूसरा एक डांस पूछा गया था करगम डांस। कौन सा? करगम डांस। देखिए करगम डांस मेनली कर्नाटका में होता है, लेकिन जिन स्टूडेंट से हमारी बात हुई थी वो कह रहे थे ऑप्शन में कर्नाटका दिया ही नहीं था, तो कर्नाटका से लगा हुआ दोस्तों तमिलनाडु जो है वहां पर ऑप्शन में था, तो तमिलनाडु ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये याद रखिएगा। तमिलनाडु में भी कुछ हिस्सों में परफॉर्म किया जाता है, जैसे भवई डांस, भवई डांस गुजरात में भी होता है, राजस्थान में। गुजरात ऑप्शन नहीं देगा तो राजस्थान टिक लगाएंगे, राजस्थान नहीं देगा तो गुजरात टिक लगाएंगे, कोई एक ऑप्शन तो देगा, है ना। चलिए आगे बढ़े। अब ये दोस्तों इसके अलावा अगर बात करते हैं, ये दो डांस याद रखिए, डांस से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, Which one of the following is not a part of the preamble of the constitution? ये दोस्तों शिफ्ट वन में पूछा गया है, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान का प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है? सोशलिज्म, डेमोक्रेटिक, सेकुलरिज्म या फिर फेडरलिज्म, कौन सा नहीं है जल्दी से बताइए, फटाफट बताएंगे दोस्तों। हर एक क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। यहाँ पे डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक कह रहे, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? फेडरलिज्म दोस्तों नहीं है, संघवाद जो है ये नहीं है, ये याद रखिएगा। अब प्रियम्बल की बात करते हैं तो प्रियम्बल जो है दोस्तों हम लोग किससे प्रेरित होकर लिए हैं? तो यूएसए से, ठीक है, याद रखिएगा। किस संशोधन के तहत ऐड किया गया था इसको? बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में तीन शब्द इसमें जोड़े गए थे, और वो तीन शब्द जो है दोस्तों वो कौन से जोड़े गए थे? तो सोशलिज्म, ठीक है, सोशलिज्म, सेकुलर, सेकुलर और इंटीग्रिटी, ये तीन शब्द जोड़े गए थे, ये आपको ध्यान रखना है। प्रियम्बल कितनी बार अमेंड हुआ है? तो दोस्तों अमेंड संशोधित कितनी बार हुआ है? ओनली वंस, एक बार अमेंड हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, when was the third round table conference held? तीसरा गोल में सम्मेलन बोल रहे थे लोग कि आया था, लेकिन दोस्तों ऐसा अभी देखने को नहीं मिला है। देखते हैं तीन तीसरा गोल में सम्मेलन कब आयोजित किया गया? उन्नीस सौ बीस, बत्तीस, चालीस और सैंतालीस। फटाफट से बताइए। यहाँ पे बत्तीस बत्तीस कह रहे हैं, जितने लोग बत्तीस कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए गोलमेज सम्मेलन की बात करूं तो तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे, तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे, उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ इकतीस में और उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था, ठीक है। और दोस्तों तीनों गोलमेज सम्मेलन को ज्वाइन करने वाले दोस्तों कौन थे? एक तो दोस्तों बी आर अंबेडकर जी थे, ठीक है, जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन को ज्वाइन किया था, और एक थे दोस्तों सप्रू जी। कौन थे? सप्रू जी थे, ठीक है। उन्नीस सौ इकतीस दोस्तों इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि महात्मा गांधी जी ने इसको ज्वाइन किया था, ठीक है। और उन्नीस सौ इकतीस में गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ था। क्या हुआ था? गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ था, और इसी को हम लोग कहते हैं दिल्ली पैक्ट। क्या कहते हैं? दिल्ली पैक्ट। दूसरा था दोस्तों उन्नीस सौ बत्तीस में अगर हम बात करते हैं तो आपको याद होगा पूना पैक्ट साइन हुआ था। क्या हुआ था? पूना पैक्ट। और पूना पैक्ट किसके किसके बीच में हुआ था? गांधी जी के बीच में हुआ था और दोस्तों बी आर अंबेडकर जी के बीच में हुआ था। और उन्नीस सौ बत्तीस में ही कॉम्युनल अवार्ड भी मिला था, ठीक है। आपसे पूछा जाए कॉम्युनल अवार्ड कब मिला था, किस गोल में सम्मेलन में? तीसरे में मिला था उन्नीस सौ बत्तीस में। आपसे ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया था लेकिन पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये देखिए शिफ्ट वन में पूछा गया है, खजुराहो मंदिर, खजुराहो मंदिर किस डायनेस्टी के द्वारा बनवाया गया है? वहां पे सिंपल ऑप्शन आपको दिया गया था, ठीक है। तो चंदेल डायनेस्टी आपको टिक लगा देना था। क्या लगा देना था? चंदेल डायनेस्टी टिक लगा देना था। और चंदेल डायनेस्टी का अगर फाउंडर आपसे कभी पूछ लिया जाए तो ननूक डायन, ननूक कौन थे दोस्तों? राजा ननूक जो थे वो फाइंडर थे, फाउंडर थे, इसके संस्थापक थे, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए दोस्तों तीन सौ बीस लोग लाइव है लेकिन लाइक सिर्फ इकहत्तर। फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे जल्दी जल्दी से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ, गैर डांस, ये दोस्तों Gair dance is mostly perform by which community of Rajasthan, ये क्वेश्चन पूछा गया था जो मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है। गैर नृत्य ज्यादातर राजस्थान के किस समुदाय द्वारा किया जाता है? भील, गुर्जर, जाट या फिर बंजारा, किसके द्वारा किया जाता है? जल्दी से बताइए। भील, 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 तो दोस्तों बिल्कुल जितने लोग भील कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। राजस्थान के और डांस दोस्तों बताइए कौन कौन से हैं, तो जैसे चक, चक्री डांस है, चक्री डांस, घूमर डांस, कौन सा घूमर डांस, कलबेलिया डांस, कौन सा कलबेलिया डांस, कठपुतली डांस, कौन सा कठपुतली डांस हो गया, ठीक है, और गैर डांस, ठीक है। और यही गैर डांस आपसे पूछ लिया गया है। पिछली बार दोस्तों एग्जाम में पूछा गया था घूमर डांस कौन सी ट्राइब करती है, तो ये भी भील ट्राइब करती है, ये याद रखिएगा। राजस्थान का राजकीय नृत्य कौन है, तो दोस्तों स्टेट डांस जो है वो घूमर डांस है। कौन सा स्टेट डांस? घूमर डांस है। कलबेलिया दोस्तों, कलबेलिया कौन सी ट्राइब करती है, तो कलबेलिया जनजाति का नाम ही है जो कि कलबेलिया डांस परफॉर्म करती है, ठीक है। इसको यूनेस्को का दर्जा दिया गया था, इसलिए बहुत फेमस है, 2010 में दिया गया था, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल यहां पूछा गया which country was handed over the presidency of G twenty at the closing session of the G twenty summit in Bali on sixteen November 2022। 16 नवंबर 2022 को बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के समापन सत्र में किस देश को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंपी गई है? क्या वो इंडोनेशिया है, सऊदी अरेबिया है, टर्की है या फिर इंडिया है? जल्दी से बताइए। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इंडिया। देखिए 2022 में दोस्तों आपको पता है जी ट्वेंटी के सम्मेलन के यहाँ पे इंडिया को दिया गया था, और अभी दोस्तों जी ट्वेंटी सम्मेलन कहाँ चल रहे हैं? भारत में ही तो चल रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा ना इंडिया। गलती क्यों इंडोनेशिया मत लगाइएगा दोस्तों। अच्छा, इसके लिए हमने ट्रिक पढ़ी थी दोस्तों जी सेवन कंट्री के याद करने की ट्रिक, आपको याद है कि नहीं याद है? हमने कैसा पढ़ा था? जूसी जी एफ, ठीक है भाई, जो पैसे वाले होते हैं उनकी जी एफ जो होती है, गर्लफ्रेंड होती है, वो भाई चाय कॉफी नहीं पीती, जूस पीती है, ठीक है। तो जे से क्या हो जाएगा? जापान हो जाएगा, जापान। यू से कौन हो जाएगा? यूएसए हो जाएगा। आई से कौन हो जाएगा दोस्तों? आई से इटली हो जाएगा, इटली। सी से क्या होगा? कनाडा हो जाएगा। ई से इंग्लैंड होगा, लेकिन इंग्लैंड की जगह हम यूके लिखेंगे। जी से जर्मनी होगा, क्या होगा? जर्मनी होगा। और एफ से क्या हो जाएगा? फ्रांस हो जाएगा। तो ये कौन सी कंट्री हो गई? जी सेवन कंट्री। लेकिन रसिया भी पैसा वाला, उसने बोला कि हमारी भी गर्लफ्रेंड जूस पीती है, ठीक है, पैसे वाली है। तो रसिया जब जुड़ जाएगा, इसमें एक कंट्री और जुड़ गई जी सेवन में, तो जी एट कंट्री हो जाएगी, ये याद रखेगा। जी एट कंट्री आप ऐसे याद रख सकते हो, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन अगर आपको याद करने कभी पूछ लिया जाए जी सेवन कंट्री मेंबर या जी एट। जी ट्वेंटी का दोस्तों मेंबर है इंडिया, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया है लेकिन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए इसके अलावा मैं बता दूं आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया था। आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, करगम डांस हो गया, कर, ठीक है, इलियास खान, ये दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये आपके शिफ्ट वन में पूछा गया था, कि इलियास खान, कौन? इलियास खान जो है वो किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं? इलियास खान जो है ये किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को बजाते हैं? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। इसका मतलब है दोस्तों डांस से भी क्वेश्चन आ रहे हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से भी आ रहे हैं और फेस्टिवल से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं। तो सारंगी आपको यहाँ पे टिक लगा देना था, सारंगी आपके ऑप्शन में रहा होगा, सारंगी को टिक लगा देना था, सिंपल सा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला है आपके शिफ्ट में, ठीक है। ये टिक लगा रहा हूं, जो जो शिफ्ट में पूछा जा रहा है मैं वहां पे अलग से लिखता जा रहा हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है यहां पे पूछा गया which of the following tribe is found in the sub Arctic region of the Greenland and Siberia, ठीक है। ग्रीनलैंड और साइबेरिया के उपनगरीय क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति पाई जाती है? एस, एस्किमो या फिर गुक्ची, हाउसा या फिर माउरी। जल्दी से बताइए कौन सी ट्राइब पाई जाती है। इससे रिलेटेड था लेकिन क्वेश्चन क्या था, ये एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं था, मैं आपको बताता हूं क्या था क्वेश्चन। यहां पे कह रहे सर एस्किमो, एस्किमो तो करेक्ट आंसर होगा एस्किमो। आपसे क्वेश्चन पूछा गया था जो एस्किमो है ये किस एस्किमो रेसिडेंसी वो कहां पर पाई जाती है। ये आपको ऑप्शन में पता है क्या क्या दिया था, टेम्परेट दिया था, टेम्परेट जोन, ठीक है। सेकंड दिया था टोरिड जोन, क्या दिया था टोरिड जोन, और फिर उसके बाद दिया था आपको फ्रिजिड जोन, इस तरीके से दिया गया था, ठीक है दोस्तों। कई लोगों ने ना और दोस्तों एक दिया था पोलर, ठीक है, पोलर। कई लोगों ने ना इसको इग्लू, एस्किमो जो है दोस्तों थोड़ा सा इग्लू जैसा है तो इग्लू समझ के पोलर लगाकर आ गए, जबकि दोस्तों वहां पर आपको मैं बता दूं एस्किमो रेसिडेंसी जो आपको मिलेगी वो कहां पर मिलेगी, ग्रीनलैंड में मिलेगी, अलास्का में मिलेगा, ठीक है, अलास्का और कनाडा में। तो आपको लगाना चाहिए था टेम्प, यहाँ पे आपको टेम्परेट जोन, क्योंकि आपको पता है दोस्तों ये पृथ्वी है, ये इस तरीके से दोस्तों ये क्या है, ये है टोरिड जोन, राइट, ये है फ्रिजिड जोन, ठीक है, ये फ्रिजिड जोन, ये जो बचा हुआ ये है टेम्परेट जोन, ठीक है। तो ग्रीनलैंड आपका टेम्परेट जोन में आता है, तो टेम्परेट जोन टिक लगाना चाहिए था आपको, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ठीक है। तो ये दोस्तों पूछा गया था, ये शिफ्ट वन में पूछा गया था, एग्जैक्ट क्वेश्चन यही था कि एस्किमो रेसिडेंसी जो है वो कौन से जोन में पाई जाती है, ठीक है। अगला question, which of the following was not under the rule of Ashoka. दोस्तों अशोका के रूल के अंदर में कौन सी दोस्तों जो है यहाँ पे नहीं थी, कश्मीर नहीं था, कमरूप नहीं था, गुजरात नहीं था, कर्नाटका। शिफ्ट वन का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। जल्दी से बताइए कौन सा नहीं था अशोका के समय में, फटाफट से बताएंगे जल्दी जल्दी से। यहाँ पे कह रहे sir Kashmir, Kashmir correct answer हो जाएगा दोस्तों कामरूप, कामरूप नहीं था, कश्मीर वगैरह सब था। अफगानिस्तान अगर हम बात करें, साउथ का भारत का पार्ट अगर बात करते हैं वो नहीं था, ठीक है, केरल वाला पार्ट, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया और इवन म्यांमार तक दोस्तों जो है पूरा घिरा हुआ था, ठीक है। अच्छा, अशोका की बात करते हैं, इनको दोस्तों क्या कहा जाता है, देवनाम प्रिया के नाम से जानते हैं। किस नाम से? देवनाम प्रिया के नाम से जाना जाता है, या फिर प्रियादासी भी इनको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रियादासी भी कहा जाता है। दोस्तों अगर इनको क्राउन, क्राउन कब पहनाया गया था, राजा कब बनाए गए थे, तो दो सौ उनहत्तर बीसी में बनाए गए थे। जबकि इन्होंने कलिंग की लड़ाई कब लड़ी थी, कलिंग की लड़ाई लड़ी थी दोस्तों इन्होंने दो सौ बीसी में, ये आपको ध्यान रखना है। इनके पिता का नाम क्या था? बिंदुसार नाम था। क्या था? बिंदुसार, ठीक है। इनकी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इनके पुत्र का नाम क्या था? महेंद्र। इनके पुत्र का नाम था महेंद्र और पुत्री का नाम था संघमित्रा। क्या था? संघमित्रा इनकी पुत्री का नाम था। और दोस्तों याद रखिएगा, अशोका ने बाद में दोस्तों बुद्ध धर्म को अपना लिया था, ठीक है, बुद्धिज्म को अपना लिया था, ठीक है। ये इतने क्वेश्चन बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए रहा, who built the Khajuraho temple. ये ऑलरेडी हमने डिस्कस किया, ये आपके आया था आज एग्जाम में, शिफ्ट वन में आया हुआ है, ठीक है। जो जो आता जा रहा है मैं लिखता जा रहा हूँ, राइट, ठीक है। खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसने कराया? विजयनगर किंग्स ने, या फिर बाहमनी किंगडम ने, चंद, चंदेल किंग ने, या गुप्ता किंग ने? चंदेल, चंदेल बिल्कुल दोस्तों, चंदेल किंग जो थे उन्होंने बनवाया था, ये आपको ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आज पूछा गया है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं अगला question, the most popular folk dance of Tamil Nadu. दोस्तों तमिलनाडु का सबसे लोकप्रिय लोक नृत्य कौन सा है? करगम है, कुडियट्टम है, यक्षगान है, या फिर कथकली? ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है, मैंने आपको बताया है, ठीक है। जल्दी से बताइए कौन सा है, कौन सा डांस आपको देखने को मिलेगा, जल्दी से बताइए तमिलनाडु में। यक्षगान नहीं, यक्षगान तो कर्नाटका में देखने को मिलेगा, राइट। करगम, वेरी गुड। देखिए करगम वैसे देखिए देखा जाए तो ये कर्नाटका में परफॉर्म किया जाता है, लेकिन कर्नाटका आपके ऑप्शन में नहीं था आपके एग्जाम में, ठीक है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो वहां पे तमिलनाडु था तो तमिलनाडु को टिक लगाना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। जबकि यक्षगान जो है कर्नाटका में होता है, ठीक है, कथकली जो है ये केरला में होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तमिलनाडु में दोस्तों भरतनाट्यम भी होता है, क्या होता है? भरतनाट्यम, तो ये आपको फेमस डांस है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन शिफ्ट वन में पूछा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, which fungus grows on a bread. Bread पर कौन सा कवक उत्पन्न होता है? क्या वो एस्पेरगिलियस है, राइजोपस है, ईस्ट है, या फिर सिंकिट्रियम है? दोस्तों ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था वो मैं आपको बताता हूं, पहले इसका आंसर करेंगे जल्दी जल्दी से। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन कह रहे करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे राइजोपस होता है। आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया था कि फंगस जो है वो किस किस पर ग्रो करता है, किस किस पर ग्रो करता है, ठीक है, ये पूछा गया था, ग्रो करता है। ऑप्शन में क्या क्या दिया था ये मैं आपको बताता हूं, ये शिफ्ट वन में पूछा गया है, ठीक है, ये शिफ्ट वन में पूछा गया था। आपको ऑप्शन में दिया था ब्रेड, ठीक है, दूसरा दिया गया था दोस्तों I guess cloth, ठीक है, तीसरा दिया गया था लेदर, लेदर, और चौथा दिया गया था ऑल ऑफ द अबव. क्या दिया गया था? ऑल ऑफ द अबव दिया गया था, ये क्वेश्चन दिया गया था। आपको पता है दोस्तों कपड़े अगर आप कुछ दिन के लिए डाल दो और उसको टच भी ना करो तो उसमें फंगस लग जाता है। ब्रेड अगर आपने खाना रखा होगा और खाया नहीं होगा तो उसमें फंगस लग जाता है। जब दो ऑप्शन आपके ऐसे करेक्ट हो गए तो लेदर अपने आप करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव है तो सारे के सारे में फंगस लग सकता है। यहाँ पर यह करेक्ट आंसर होना चाहिए था, अगर आपने दिया है तो ऑल ऑफ द अबव टिक लगाना था आपको। अगला question, the race of my life, ये क्वेश्चन पूछा गया है शिफ्ट वन में, ठीक है, शिफ्ट वन में ये क्वेश्चन पूछा गया है, the race of my life autobiography is the, ठीक है, ऑटोबायोग्राफी किसकी है ये the race of my life? क्या वो दुती चंद की है, टिंटू लुका की है, पीटी उषा की है, या फिर मिल्खा सिंह की है? किसकी है दोस्तों जल्दी से बताइए।
यहाँ पे मिल्खा सिंह, मिल्खा सिंह, जितने लोग मिल्खा सिंह कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। मिल्खा सिंह जी की ये किताब है दोस्तों the race of my life. PT Usha ji को किस नाम से जाना जाता है? तो पायोली एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं। किस नाम से? पायोली एक्सप्रेस के नाम से इनको जाना जाता है, या फिर गोल्डन गर्ल। इनकी किताब भी है दोस्तों, इनकी किताब आज आपसे मिल्खा सिंह जी की किताब पूछी गई, कल पीटी उषा जी की किताब पूछ लेंगे। गोल्डन गर्ल किसकी किताब है? तो पीटी उषा जी की है, ये आपको याद रखना है। चलिए पीटी उषा को दोस्तों अभी आपको पता है राज्यसभा का मेंबर नॉमिनेट किया गया था, राज्यसभा में ये नॉमिनेट की गई थी, ठीक है, राज्यसभा के मेंबर, तो ये न्यूज में भी रही थी, तो हो सकता है इनके ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया जाए, है ना। चलिए आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है शिफ्ट वन, ठीक है। चलिए, the first session of the Indian Congress, National Congress 1885 held in which city, वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है पहला सत्र कहां आयोजित किया गया था? कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास और इलाहाबाद। कहां पे हुआ था दोस्तों फटाफट बताइए जल्दी से, बिना समय को व्यर्थ करते हुए। और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। बॉम्बे, बॉम्बे, बहुत बढ़िया, बॉम्बे में पहला हुआ था 1885 में, आपको याद है पहला कहां पर हुआ? बॉम्बे में हुआ। अध्यक्षता किसने की थी? डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमकेश चंद्र बनर्जी ने की थी। 1886 का कहां पर हुआ था? कोलकाता में हुआ था। ये फर्स्ट है, ठीक है, ये सेकंड है। फर्स्ट 1886 कलकत्ता, किसने अध्यक्षता की थी? तो दोस्तों दादा भाई नारोजी ने की थी। तीसरी जो है दोस्तों वो कहां पर 1887 में हुई थी, कहां पर हुआ था दोस्तों? मद्रास में हुआ था। कहां पे? मद्रास। किसने किया था? बदरुद्दीन तैयब जी ने अध्यक्षता की थी। किसने? बदरुद्दीन तैयब जी ने, ठीक है, ये पहले मुस्लिम थे जिन्होंने अध्यक्षता की थी, ठीक है। ये दादा भाई नारोजी ने की थी। किसने? दादा भाई नारोजी ने। और पहली जो थी दोस्तों वो डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों अगर हम बात करें चौथी जो थी वो 1888 में हुआ था, वो दोस्तों कहां पर हुआ था? ये हुआ था इलाहाबाद में। कहां पर हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। ये किसने किया था? जॉर्ज यूले, पहले दोस्तों फॉरेनर थे जिन्होंने अध्यक्षता की थी, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन था the Maratha claim of revenue for protection is known by what name. उन्होंने पूछा था दोस्तों संरक्षण के लिए राजस्व का मराठा द्वारा जो है एक किस नाम से जाना जाता था? सो, यहाँ पे सरदेशमुखी, चौथ, अबवब या फिर जमादानी। जल्दी से बताइए कौन सा होगा दोस्तों, जल्दी जल्दी से फटाफट से आंसर करेंगे जिससे आप लोग पूरा डिस्कस कर लें ये पेपर, ठीक है। जल्दी से बताइए। यहां आप कह रहे हैं सर चौथ, चौथ, बिल्कुल चौथ करेक्ट आंसर होगा। मैंने आपको बताया था दोस्तों मराठे जो थे उन लोग क्या करते थे, जमीन का जो भी पार्ट रहेगा उसका दोस्तों जो भी आएगा रेवेन्यू उसका एक चौथाई, चौथ मतलब होता है एक चौथाई, ठीक है, उसका एक चौथाई जो है वो टैक्स ले लेंगे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसको कहा जाता था चौथ, ठीक है, मतलब 25% जो है 100% का वो आपसे टैक्स ले लिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैग्नस कार्लसन, ये भी शिफ्ट वन, देखिए ये भी शिफ्ट वन का है क्वेश्चन, ठीक है, शिफ्ट वन में ये भी पूछा गया है और शिफ्ट वन में यह भी पूछा गया है। मैग्नस कार्लसन जो है ये शिफ्ट वन में पूछा गया है। बताइए किस खेल से? रेसिंग, एथलेटिक, चेस और फुटबॉल। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है।
चेस चेस चेस, जितने लोग चेस कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आज तो मैग्नस कार्लसन पूछा है, कल हो सकता है आपसे कोनेरू हम्पी पूछ ले, कोनेरू हम्पी पूछ ले, फिर हो सकता है आप लोगों से प्रणव आनंद पूछ ले, प्रणव आनंद, ये सारे सारे किससे हैं? चेस से संबंधित हैं, ठीक है। अच्छा, पहले दोस्तों ग्रैंड मास्टर कौन थे चेस में? पहले ग्रैंड मास्टर, तो पहले ग्रैंड मास्टर याद रखिएगा वो थे विश्वनाथ आनंद जी। कौन है? विश्वनाथ आनंद जी थे, विश्वनाथ आनंद जी। और ये कब बने थे दोस्तों ग्रैंड मास्टर? 1988 में, 1988 में, ठीक है। और इनको फिर उसके बाद दोस्तों राजीव खेल, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था, पहले व्यक्ति थे ये जिनको राजीव गांधी खेल रत्न मिला था, ठीक है। अगला question, Mopin, Mopin a festival to drive away evil spirits is celebrated in the state of. दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपके शिफ्ट वन में पूछा गया था, ठीक है, कि मोपिन जो ट्राइब है दोस्तों ये कौन से त्योहार मनाती है दोस्तों भूत वगैरह को भगाने के लिए, स्पिरिट इविल वगैरह को, ठीक है, कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? छत्तीसगढ़, राजस्थान, केरला और अरुणाचल प्रदेश, कहाँ पे किया जाता है जल्दी से बताइए फटाफट से। बहुत फेमस जनजाति है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश, जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मोपिन ट्राइब हो गई, मोनपा ट्राइब हो गई, इडुमिशी हो गई, ये सारी की सारी ट्राइब कहाँ की? अरुणाचल प्रदेश की तो है। अरुणाचल प्रदेश की अगर बात करें इसकी कैपिटल क्या है? ईटानगर है। क्या है? ईटानगर है, ठीक है। अगर अरुणाचल प्रदेश के सीएम की बात करें वो कौन है? तो दोस्तों पेमा खांडू जी हैं। कौन है? पेमा खांडू जी हैं, राइट। अगर राज्यपाल की बात करें, गवर्नर की बात करें तो वो कौन है? कौन है दोस्तों? केटी परनायक। कौन है? केटी परनायक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, which of the following are the chief characteristics of mix farming. दोस्तों इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया था लेकिन ये उल्टा दिया है, मैं आपको बताता हूं कैसे पूछा था। Cultivation of both cash crop and food crop, cultivation of two or more crops in the same field, rearing of animal, cultivation of crop, और या फिर इनमें से कोई भी नहीं। जल्दी से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा। इसी तरीके का एक क्वेश्चन पूछा गया है, वो क्या पूछा गया था मैं आपको बता देता हूं। सी सी कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। देखिए आपसे उल्टा पूछा गया था, ये ऊपर दिया था कि बताइए ऐसी कौन सी खेती है जिसमें दोस्तों पशु और जो है मानव दोनों इन्वॉल्व होते हैं, एनिमल और ह्यूमन दोनों इन्वॉल्व होते हैं, उसको हम लोग कहते हैं मिक्स्ड फार्मिंग। आपको ऑप्शन में दिया था मिक्स्ड फार्मिंग कहते हैं, या फिर दोस्तों अलग अलग फार्मिंग के आपको नाम दिए गए थे, आपको टिक लगाना था मिक्स्ड फार्मिंग, इस तरीके का क्वेश्चन था। बस मैंने उल्टा यहाँ पर दोस्तों दिया है क्वेश्चन, यहाँ पे आपका लेकिन आया इस प्रकार से था, जो ऑप्शन में है वो ऊपर था और जो क्वेश्चन में वो नीचे था, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, 560 लोग हैं, फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए 600 के ऊपर लेके चलते हैं। चलिए अगला question, which of the following statement correctly explain the impact of the industrial revolution on India during the first half the nineteen century. ये शिफ्ट वन में पूछा गया है कि दोस्तों 18वीं शताब्दी में जब दोस्तों ब्रिटेन में क्या चल रही थी दोस्तों, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चल रही थी, तो दोस्तों उस पर भारत का क्या इंपैक्ट पड़ा था वो पूछा है। Indian handicrafts were ruined, machine were introduced in the Indian textile industry in large number, railway lines were laid many parts of the country, या heavy duties were imposed on the imports of the British manufacturers. जल्दी से बताइए क्या हुआ था, भारत पे क्या प्रभाव पड़ा था उसका।
तो यहाँ पे कह रहे sir B option, B option correct answer क्या हो जाएगा? A option, Indian handicrafts were ruined. अब देख लीजिए उनके पास मशीन आ गई, आप जो हाथ से बना रहे हो उसकी इज्जत अब थोड़ी रह जाएगी, उन लोग तो ज्यादा बना लेंगे ना उस चीज को। तो यहाँ पे फिर जो हमारे हैंडीक्राफ्ट थे उनको दोस्तों खत्म कर दिया गया,रून कर दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला दोस्तों the human development index HDI is published by, आपसे पूछा गया मानव विकास सूचकांक जो है किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? वर्ल्ड बैंक, यूएनडीपी, आईएमएफ या नीति आयोग? जल्दी से बताइए यहाँ पे क्या होगा, फटाफट से सभी लोग बताएंगे जल्दी से। यूएनडीपी, यूएनडीपी कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यूएनडीपी करेक्ट आंसर होगा। अब आपसे दोस्तों एक सवाल पूछा गया था शिफ्ट वन में, उसको भी नोट डाउन कर लीजिए। वो क्या पूछा गया था शिफ्ट वन में? ये पूछा गया आज कि दोस्तों एक शिनियान, शिनियान गोल्ड माइन है, ठीक है, शिनियान गोल्ड माइन है, ये न्यूज में थी, ठीक है, शिनियान गोल्ड माइन ये दोस्तों कौन से कंट्री में पाई गई, ठीक है। तो आपको दोस्तों ऑप्शन दिया गया था साउथ कोरिया, चाइना, जापान, ऐसे ऑप्शन दिए गए थे और आपको सिंपली टिक लगा देना था चाइना पे, ठीक है। शिनियान गोल्ड माइन कहां पर? चाइना में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, what does the article 61 of the Indian constitution deal with? भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकसठ किससे संबंधित है? Fundamental duty, impeachment of the president, financial emergency और नेशनल इमरजेंसी, किससे संबंधित है? जल्दी से बताइए और जल्दी जल्दी से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे, आंसर फटाफट से करते चलेंगे। इंपीचमेंट, इंपीचमेंट बिल्कुल करेक्ट आंसर इंपीचमेंट। दोस्तों जब बच्चों से बात हो रही थी तो दोस्तों लाइव चैट पे वो बता रहे थे आर्टिकल इक्यावन भी पूछा गया, हालांकि दोस्तों इसकी मैं पुष्टि नहीं कर रहा हूं कि ये पूछा गया है, ठीक है, ना ही मैं इसकी पुष्टि कर रहा हूं। ये दोस्तों हमें सिर्फ जो है लाइव चैट पे पता चले थे उससे हम बता रहे हैं। तो आर्टिकल इक्यावन में क्या पूछा गया था? इंटरनेशनल पीस, क्या दिया गया था? अंतरराष्ट्रीय शांति, इंटरनेशनल पीस यहां पर दिया गया है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर पूछा गया था तो आंसर इंटरनेशनल पीस, और जो इकसठ है तो दोस्तों क्या हो जाएगा? इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट, ठीक है। चलिए, as per the budget 2023-24 what is the rebate limit for new tax regime, इस तरह का एक क्वेश्चन आया था। तो बजट से एक क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन नहीं था लेकिन आपके शिफ्ट वन में एक बजट से क्वेश्चन आया था, और बजट से क्वेश्चन ये था कि कॉर्पोरेट टैक्स स्लैब पूछ रहा था, कॉर्पोरेट टैक्स स्लैब पूछ रहा था, ठीक है। तो यहां पर आपको बताइए लिमिट कितनी है, पांच लाख, दस लाख, आठ लाख, सात लाख, बताइए कितने लाख तक दोस्तों कोई टैक्स नहीं लगेगा, जल्दी से बताइए। सात लाख, सात लाख, बहुत बढ़िया। यहां पे जितने लोग सेवन लाख कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रिबेट जो है सात लाख का ही, याद रखिएगा। बजट से क्वेश्चन आया था, ठीक है। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर हमने दोस्तों वो 25 क्वेश्चन डिस्कस किए जो आपके एग्जाम में आए हैं, ठीक है। तो एक बार दोस्तों मैं देख लेता हूं कि सारे क्वेश्चन डिस्कस हो गए। एशियन गेम हो गया, ह्यूमन बॉडी हो गया, बजट हो गया, बायोस्फीयर रिजर्व, फंगस हो गया, प्रियम्बल, गैर डांस, एस्किमो ट्राई, ठीक है, रेसिडेंस, खजुराहो, करगम, कांग्रेस, इलियास, मराठा चौथ, फार्मिंग, अठारहवीं, ठीक है, ब्रिटेन, अगस्त, सिनियान, मैग्नस, रेस, मोपेन, अशोक, और ठीक है दोस्तों, लगभग हमने सारा डिस्कस कर लिया, 24 से 25 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए थे और जो आ सकते हैं दोनों डिस्कस किए हैं। और दोस्तों तैयारी छोड़िएगा मत, क्योंकि जब आपने शुरू किया है तो इसको पूरा करिए, और सीजीएल का एग्जाम इसके बाद है, तो दोस्तों आप जुड़ सकते हो टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे, जहां पे 40 से ज्यादा दोस्तों कोर्सेज मिलते हैं बाय बेस्ट टीचर, 1500 से ज्यादा आपको लाइव क्लासेस मिलते हैं जहां पे आप अपने डाउट को पूछ सकते हो, 20 से ज्यादा स्टडी नोट्स आपको मिलते हैं जहां पर आप अपने क्या कर सकते हो रिवीजन, और 3000 मॉक टेस्ट जहां पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। इस क्लास की पीडीएफ कहां पे मिलेगी वो भी मैं बता दूंगा, जो अभी अपन क्लास कर रहे हैं इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। और दोस्तों आपको सिर्फ कूपन कोड यूज करना है गौरव एम। जैसे ही आप Gaurav M coupon code use करोगे ना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों कैसे अवेल करना मैं आपको बताता हूं, उसके पहले मैं आपको बताऊंगा कि पीडीएफ कहां पे मिल जाएगी। तो आपको दोस्तों सिंपली क्या करना है, चले जाना है टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे सर्च करना है at the rate Gaurav sir Testbook, वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट मिलते हैं, पीडीएफ मिलती हैं, क्विजेस होते हैं, उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, या फिर डायरेक्टली सर्च कर सकते हो आप लोग गौरव मौर्य सर टेस्टबुक, ठीक है, ये सर्च करके आप लोग आसानी से जुड़ सकते हो। तो दोस्तों अगर आप एग्जाम का लेवल देखोगे तो कहीं ना कहीं मॉडरेट रहा है, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं रहा है। अपन ने क्लासेस में किए हुए क्वेश्चन है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन हो सकते हैं परेशान करे, बाकी तो मुझे नहीं लगता कि ऐसे कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिला है, ठीक है। और दोस्तों आपको चले जाना है कहां पे, आपको चले जाना है यूट्यूब पे। यूट्यूब पे जाने के बाद super coaching SSC railway by Testbook channel पे जाएंगे, और जैसे ही आप दोस्तों लाइव क्लास पे जाओगे, यहाँ पे देखिए लाइव क्लास चल रही है आपकी, जस्ट अ मिनट, आप जैसी लाइव क्लास पे जाओगे, ये देखिए आपकी लाइव क्लास चल रही है, इस लाइव क्लास में जाना है और आपको सबसे पहले तो जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से क्या करेंगे, लाइक और शेयर कर देंगे, ठीक है, जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों। और डिस्क्रिप्शन में आपको दोस्तों लिंक दी गई है SSC super coaching by India top educator, इसको क्लिक करिएगा, आपके सामने एक न्यू लिंक ओपन होगी जहां पर आप दोस्तों सारी डिटेल्स मिलती हैं, ठीक है। आप देख सकते हो दोस्तों जहां पे छह महीने का आपको आ जाएगा, और उसके बाद आपको क्या करना है, सिर्फ कूपन कोड अप्लाई करना है Gaurav M, G A U R A V M, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। लेकिन दोस्तों आपका अगर पेपर आपने दिया है, आपका पेपर कैसा गया है आप जरूर बताइएगा, क्या क्वेश्चन देखने को मिले हैं, जो हमने क्वेश्चन बताए हैं क्या वो एग्जैक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं या फिर कुछ अलग भी देखने को मिला है। वैसे हमने ट्राई किया, जो जो पता चला है एग्जैक्ट वाला वो हमने डिस्कस किए हैं ए टू जेड, ठीक है। और दोस्तों ये भी डिस्कस कर सकते हैं कि आपको और कौन सी क्लासेस चाहिए, दो आपके लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन अप टू डेट मिले, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।